आज हम लोग exercise 3.4 के बाकी questions को solve करेंगे previous वीडियो में हम लोग question number 3 तक solve कर चुके हैं देखिए fourth question है write all the numbers less than 100 which are common multiples of 3 and 4 common multiples हमें निकालना आता है यहाँ पे स्वेटी एक नया foundation लगाया गया है कि 3 और 4 के common multiples 100 से छोटे 100 से और 0 के बीच हम जितने भी common multiples है वो सारे common multiples हमें निकालना है तो सबसे पहले हम लोग 3 के multiples निकालेंगे उसके बाद हम 4 के multiples निकालेंगे और कहां तक निकालना है 100 तक 100 से पहले जितने भी 3 के multiples हैं वो सारे multiples हम लिखेंगे उसके बाद 100 से पहले 4 के जितने भी multiples हैं वो सारे multiples लिखेंगे और उनमें common multiples detect कर लेंगे सबसे पहले हम लोग लिखते हैं multiples of 3 multiples of 3 मतलब 3 के गुड़ज 3 के गुड़ज के मतलब आपको 3 की table लिख देना है 3, 6, 3, 9, 12, 15, 18, 21, 24 हमने 3 के सारे multiples लिख दिये 100 से पहले 99 तक हमने लिख दिया इसके बाद हम 4 के सारे multiples लिखेंगे multiples of 4 multiples of 4 सारे multiples आप लिख दीजे 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40 44, 48, 52, 56, 60, 64, 68 यह हमने 4 के सारे multiples लिख दीए है 100 से छोटे अब हमें इन दोनों के common multiples निकालना है common multiples आप लोग देख लेंगे कि दोनों में क्या क्या common multiples है आप हमेशा याद रखिए कि जो भी 2 co prime numbers हमें मिलेंगी आप देखें 3 और 4 co prime numbers हैं इन में कोई भी common factor नहीं है 4 prime numbers के जितने भी multiples common होते वो उन दोनों के product के बराबर होते है यादि आप 3 और 4 करेंगे 12 12 के जितने भी multiples हैं वो सारे multiples इन दोनों numbers के common multiples आपको मिलेंगे देखिए यहाँ पे 12 होगा और यहाँ भी 12 होगा इसके बाद 12 होगा 24 यहाँ भी 24 होगा यहाँ भी 24 होगा फिर देखिए 36 यहाँ भी 36 होगा फिर 48 यहाँ भी 48 होगा यहाँ हम 12 की table को देख सकते हैं 3 into 4 12 हो निकला इन में आप common multiples ढूनेंगे तो आपको 12 के multiples मिलेंगे वो ही multiples इन दोनों के common multiples होगे तो हम लोग common multiples देख सकते हैं 12 24 36 48 इसके बाद हमें 60 मिल जाएगा 60 के बाद 72 मिलना चाहिए 72 72 मिल गया 72 के बाद आप 20 की table पाते जा रहा है 84 मिलेगा 84 84 84 मिल गया 96 मिलना चाहिए तो यह 96 मिल गया इस तरह से हमने 3 और 4 के 100 से छोटे सारे common multiples लिख दी हैं 12 और 24, 36, 40, 50, 70, 24, 96 यहां से आपकी प्रॉपर्टी भी क्लियर हो गई कि 3 और 4 चुकि co-prime numbers हैं इनके common multiples इन दोनों के multiply यानि इन दोनों के product के multiples होंगे 3 इन तो 4 इकोले 12 होता है 12 के यतने भी products होंगे वो 3 और 4 के common multiples मिल जाएगे फिर्ट कोस्चन में बताना है कि इन दोनों लिखित में से कौन सी संख्या है सै अबाज संख्या है यानि co-prime numbers co-prime numbers हम लोगों ने previous exercise यों पढ़ा था co-prime numbers हम जानते हैं कि कोई भी ऐसी 2 numbers जिन में 1 को छोड़के कोई भी common factor ना हो वो दोनों numbers co-prime numbers कहलाती है यहां पर हमें 2 numbers सो दे दी गई 18 and 35 अब हम चेक करेंगे कि क्या 18 और 35 में कोई common factor है 18 और 35 के हमें common factors देखना है फिर देखेंगे कि अगर 1 को छोड़के कोई भी नया common factor नहीं है तो 18 and 35 co-prime numbers होंगी अगर इनमें एक के अलावा भी कोई common factor आता है तो हम कहेंगे 18 और 35 co-prime numbers नहीं है factors of 18 सबसे पहले हम 18 के factors निकार देखेंगे 18 देखेंगे 1 तो सभी का factor होता है यह 2 से भी divisible है 3 से भी divisible है 6 से भी divisible है 9 से भी divisible है and 18 तो 1, 2, 3, 6, 9, 18 यह 18 के factors हुए इसके बाद हम 35 के factors देखें factors of 35 अब 35 के factors देखेंगे 1 तो सभी मोगा उसके बाद यह आप देखेंगे 2 से भी divisible नहीं है 3 से भी divisible नहीं है 4 से भी divisible हो जाएगा उसके बाद 6 से नहीं है 7 से हो जाएगा उसके बाद यह सिर्फ 35 से होगा तो इसके factors है 1, 5, 7, 35 अब हम चेक करें कि क्या इन दोनों numbers के common factors 1 के अलावा भी कुछ है आप देखें 1 common factor दोनों में मिला इसके अलावा इसी कोई भी factor नहीं है जो इन दोनों numbers में common हो तो यहाँ पर हम लिखेंगे as 18 and 35 have no common factor other than 1 no common factor other than 1 so these are co-prime numbers इसका हिंदी में अपर क्या है as 18 and 35 have no common factors other than 1 जैसे कि हमें मालुम हुआ है कि 18 and 35 के पास 1 को छोड़के कोई दूसरा common factor नहीं है इसलिए यह numbers से अबाज संख्याए है इसको आप हिंदी में भी लिख सकते है चुँकि 18 and 35 में 1 को छोड़के कोई और common factor नहीं है इसलिए यह से अबाज संख्याए होंगी factors हो जाए है 1, 3, 5 and 50 and factors of 37 37 एक prime number है तो इसके दो ही factors होंगे 1 और 37 अब अब देखेंग इन दोरों में common factor shift और shift 1 मिल रहा है तो हम लिखेंगे as 15 and 37 have no common factor other than 1 so, these are co-primes इस तरह से हम second part group करेंगे थाले हम लोग 30 के factors लिख लेंगे 30 के factors साथ देखें जाए हैprises 30 के factor होगा 1, 2 से divisible है, 3 से divisible है 4 से divisible नहीं 5 से है छे पिल 6 से है उसके बाद 15 से है और 30 से है यह factors होगा 30 के अब आद देखें 415 के 415 के factors हम लकफा सब से पहले 1 तो microfines to scale करें इसके बाद सब़ाद करें को यह 2 firm है unit digit ने 5 है दो multip recommended होगी 3 का मणीविल होना चाहिए 5 प्लस 1, 6, 6, 4, 10, तीन से डिविजबिल नहीए 4 से डिविल हो जाएगा क्या यहां पे लाज डिविल है इसके बाद हम देखेंगे यह 6 से डिविल है यह 2 और 3 से नहीं 7 से भी चेक कर सकते हैं लेकिन हम यहां पर देखें कि 1 और 5 हमें दो अब आगे करने की ज़र्वत नहीं, आप यहीं से बता दीजिए, as 30 and 4 and 50 have more than 2 common factors, have, हम लिख देंगे, as 30 and 4 and 15 have more than 1 common factors, so these are not co-prime, इस लिए हम उनको बताएंगे, यह co-prime number नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें एक factor 1 मिल गया, दुसरा 5 मिल गया, इसी दे से आगे पढ़ेंगे, तो और भी count factors मिल सकते हैं, हमें सिर्फ यह देखना है कि 1 के लावा कोई भी count factor नहीं है, तब ही co-prime number होती है, क्या आप एक में देखा 1 भी है, 5 भी है, तो यह co-prime numbers नहीं होगी, अब हम सारे question चल्दी जल्दी swallow करेंगे, आप देखिए 17 के factors हो जाएंगे 1 and 17, और 68 के factors हो जाएंगे 1, 2, आप देखें कि 1 भी count factor हो गया, 17 भी count factor हो गया, हम लिखेंगे कि in these numbers, more than one common factor is available, so these numbers are not co-prime numbers, इन number में एक से अधिक common factors हैं, इसलिए ये numbers से अबाज संख्याएं नहीं होगी, लिख देंगे no, these numbers are not co-prime, इसी तरह से जब हम E और F दी solve कर सकते हैं, आप लोग E और F अपने मन से लगाने कोशिस कीजिए, नमर 6 में कहा गया है, a number is divisible by both 5 and 12, by which other number, will that number be always divisible, एक number है, जो कि 5 और 12 दोनों से विवाजित होती है, आपको बताना है कि ऐसी कौन से दूसरी संख्याएं है, सिर्फ एक संख्याएं बताना है, इसी कौन से दूसरी संख्याएं है, जिससे वो number विवाजित होगी, आप देखें क्या पांच और बारा को प्राइम नंबर्स हैं क्या आप फेक्टर्स देखेंगे तो सिर्फ 1 और 5 मिलेंगे और 12 की फेक्टर्स देखेंगे तो 1, 2, 3, 4, 6 and 12 आप देखें यहाँ पे एक के अलावा कोई भी कामन फेक्टर नहीं इसका मतलब है कि 5 और 12 दोनों को प्राइम नंबर्स हैं जब 5 और 12 दोनों को प्राइम नंबर्स हैं तो आपको अमेशा याद रखना है कि इनके प्रोडक्ट से जो संख्या बनेगी 5 का गुणा 12 में कर देखें तो जो संख्या में मिलेगी उस संख्या से भी वो संख्या विवाजित होगी जो संख्या इन दोनों संख्याओं से विवाजित है यान्य आंसर हमारा क्या हो जाएगा 12 इंटू 5, 60 तो हम लिठेंगे कैसे as 5 and 12 are co-prime numbers जैसा कि हमें पता है कि 5 and 12 co-prime numbers है so 5 into 12 equal to 60 will be the number which can divide that number which is divisible by 5 and 12 both तो हम इसको हम हिंदी में लिख सकते हैं कि चूंकि 5 और 12 दोनों से वाजित संख्या है तो ऐसी number बताना जिससे वो number फिर से वी वाजित हो यहां पर सिर्फ एक ही number दे दी गई है a number is divisible by 12 by what other numbers will that number be divisible? एक number 12 से वी वाजित होती है तो वो number 12 के जितने भी factors हैं उन सारे factors से भी divisible होगी तो आप यह बता देंगे factors of 12 के वाजित factors of 12 equal to 1, 2, 3, 4, 6 and 12 तो अगर एक number 12 से divisible है तो वो number 1 से भी divisible होगी 2 से भी होगी, 3 से भी होगी, 4 से भी होगी, 6 से भी होगी हमें बताना है कि अगर एक number 12 से divisible है by what other numbers will number be divisible तो हम बताएंगे that number will be divisible by 1, 2, 3, 4 and 6 also यह दिमिका लेखेंगे वो संख्या 1, 2, 3, 4 और 6 से भी पूरी तरह से विवाजित होगी